देखे ग्रामी न्यूस यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जहाँ भी देखो वहाँ कूडे का धिर लगा हुआ है हर तरफ प्लास्टिक और पॉलिथीन बिखरी रहती है जिसकी वज़े से ये पॉलिथीन पशुओ का खाना बन रहा है और ये उन जानवरों के लिए इतना खतरनाक सावित हो रहा है कि ना जाने कितने ही जानवर हर रोज इसकी वज़े से दम तोड रहे है जबकि अगर देखे तो किसानों के खेत में मिट्टी में भी इन पॉलिथीन का असर दिखाई दे रहा है जिसकी वज़े से मिट्टी की उर्वरक छमता खत्म हो रही है यही वज़े है कि कई जगहों में पॉलिथीन बंद करा दी गई है इन सब के इतर उडीशा के बारीपदा में एक शक्स बच्चों को एक अलग और अनोखे अंदाज में पॉलिथीन से फैलने वाने प्रदूसन के बारे में जागरूप करने में जुट गया है बारीपदा के स्थानी अनिवासी विश्णू भगत ने पॉलिथीन की एक ड्रेस दयार की है जिसको पहन कर वो खुद लोगों के बीच पहुंसते हैं साथ ही बच्चों को जागरूप करते हैं कि पॉलिथीन परियावरण में प्रदूसन का कारक है इसका इस्तिमाल कम से कम करना चाहिए वहीं इसके साथ ही बिश्णू भगत कहते हैं कि मैं इस ट्रेस को इसलिए पहनता हूँ ताकि ये संदेश दूर तक जाए कि पॉलिथीन बुरी चीज है और इसका इस्तिमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि आज के समय में जितनी भी मुसीवतें परियावरण में पैदा हूई है उनकी जिम्मेदार ये पॉलिथीन है पॉलिथीन की ड्रेस पहने हुए बिसणु भगट जहां भी जाते हैं वहां उन्हें देखने के लिए भीड चुटने लगती है जिसकी वज़े से लोग उनके साथ फोटो भी लेते हैं जाहिर है विसणु भगट की चोटी सी उमेद कहीं न कहीं लोगों को पॉलिथीन यूज के लिए रोकती होगी अगर आप पॉलिथीन का प्रियोग अभी भी करते हैं तो आपको भी जिम्मेदार होना चाहिए और इसके इस्तिमाल से दूरी बनानी चाहिए जिससे परियावरर में दिनों दिन फैलती गंदगी को खत्म किया जा सके अगर आप ये ख़बर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो उमारे पेज को लाइक और शियर करना न भूले और अगर आप ये ख़बर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो उमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले देखिए ग्रामी न्यूज यूट्यूब पर भी बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाए